दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि घर बैठे एक दो बच्चों की मा जो है वो कैसे करोडो रुपे कमा रही है और उसने कौन सी पांच बातें आसी बताई हैं जिनको अगर आपने मान लिया तो आपको भी सक्सेस जरूर मिलेगी तो वीडियो को स्टाट करने से पहले चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने से आपको ही फायदा होगा तो दोस्तों इस महिला ने शोशल मेडिया पर वीडियो शियर करके ये बताया है कि उसे कैसे सफलता मिली है अब वो अपने एक शौक को अपने ड्रीम जॉब में बदल कर करोडों रुपे कमा रही है एक महिला घर बैठे हर साल करोडों रुपे कमा रही है दोस्तों और अब वो भी अपनी सफलता के पीछे का राज बता रही है। इनका नाम है Chrisley Lim। वो जिस काम को शौक के तौर पर किया करती थी, अब उसी को उन्होंने अपनी ड्रीम जॉब बना लिया है दोस्तों। क्रिसले ने शोशल मीडिया पर बताया कि कैसे उन्होंने एक छोटे से ब्लॉक से अपनी शुरुआत की और अब फैशन के छेतर में एक जाना पहचाना नाम बन चुकी है वो दसन की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग क्रिसले को शोशल मीडिया पर अमीर मा भी कहा जाता है उन्होंने अब टिक टॉक पर वीडियो पोस्ट करके लोगों को अपनी सफलता के लिए जरूरी पाँच टिप्स बताएं हैं उनका ये कहना है कि कई लोगों ने मुझसे पूछा कि क्या आप सिर्फ अमीर हैं तो दोस्तों उन्होंने कहा कि नहीं अपनी जिंदगी में मैं बीते 12 साल से कड़ी मेहनत कर रही हूँ और आपको भी करनी चाहिए क्रिसले ने बताया कि उन्होंने महद शौक के तौर पर एक फैशन ब्लॉक की शुरुआत की थी वो भी 10 साल पहले जब वो कॉलेज में पढ़ा करती थी दोस्तों क्रिसले लिम ने सफलता के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी पाँच बाते भी बताई दोस्तों समय के साथ साथ उनकी सफलता बढ़ती गई और वो दुनिया पूरी की पूरी दुनिया घूम चुकी है टॉप डिजाइनर्स के साथ उन्होंने काम किया है क्रिसले ने बार्बी डॉल भी बनाई है और अपना खुद का परफ्यूम और कपड़े भी उन्होंने लॉंच किये हैं अब उन्होंने लोगों को सफल होने के लिए पाँच टिप्स बताए हैं दोस्तों इसकी शुरुआत अपना मकसद जानने से होती है दूसरा टिप है कंसिस्टेंसी उनका कहना है कि वो हर हफते यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करती हैं और ब्लॉग के लिए हर रोज कंटेंट लिखती हैं उन्होंने तीसरा टिप बताया कि उन लोगों को आपको ढूनना होगा जो सेम फील्ड में काम करते हैं जिसमें आप काम कर रहे हैं ताकि आप एक साथ काम कर सकें चौती सलाह उन्होंने ये दी है कि कुछ काम मुफ्त में भी करने चाहिए ताकि नई स्किल्स सीखने को मिले इसके अलावा उन्होंने पांचवी टिप दी है कि आपको पेशन्स रखना चाहिए और चाहे काम कितना ही मुश्किल क्यों न हो आपको कभी भी हार नहीं मानने चाहिए दोस्तों क्रिसले का वीडियो टिक टॉक पर वाइडल हो गया और यहां आठ लाग से अधिक लोगों ने इसको लाइक किया और कमेंट शेक्शन में लोगों ने उनकी जम कर तारीव की दोस्तों आपका क्रिसले के बारे में क्या ख्याल है क्रिसले लिम्क जो suggestion्स हैं उनके बारे में आपको क्या लगता है क्या आपको लगता है कि इन suggestion्स को following करने से आपको सक्सेस मिलेगी तो comment कर के जरुर बताइएगा फिर मिलती हूँ नई informative वीडियो के साथ तिल देन बबाइ